नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे वृश्चिक राशि का नवंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। कैसे होंगे ग्रह ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वह आपके राशि पर किस प्रकार से प्रभाव करने वाले हैं, आपके जीवन का ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो कि सबसे ज्यादा कंपित होने वाला है, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का नवंबर 2022 का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे वृश्चिक राशि का नवंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। शुरुआत हम सूर्य से करेंगे। तो सूर्य जो ग्रह है वो आपके राशि का सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण ग्रह है, वो क्योंकि वो आपका दशमेश, जिसे हम कर्मेश भी कहते हैं, और यह जो कर्मेश था वो आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक 17 तारीख के बाद यह आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। तो पिछले करीबन 10-12 दिनों में आपने देखा होगा कि आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड आपको काफ़ी ज़्यादा ट्रैवलिंग करनी पड़ रही है, काफ़ी ज़्यादा घूमना फिरना पड़ रहा है, लेकिन उसके जो रिजल्ट्स है वो नहीं आ रहे हैं। जो व्यक्ति नया कुछ करना चाहते हैं उनके लिए भी कुछ नई दिशा, निश्चित दिशा उनको नहीं मिल रहे हैं। तो ऐ, तो ऐसी जो भी बातें हैं वो करीबन इस महीने के 18-20 तारीख के बाद आपको इसके संदर्भ में कुछ निश्चित दिशा मिल जाएगी और जो भी काम है उसमें आपको सफलता भी मिलेगी। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात, आपके काम के एप्रिसिएशन बनती हुई नजर आएगी। और एक जो महत्वपूर्ण बात है, पिछले कई दिनों में आपने देखा होगा कि आपको जो कॉन्फिडेंस था वो थोड़ा लूज हो रहा था, मतलब आपने खुद पर कॉन्फिडेंस होना, हर एक राशि के लिए जो कॉन्फिडेंस वाली बात है वो बहुत महत्वपूर्ण होती है आपके राशि के लिए और सिंह राशि के लिए भी ये जो बात है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वो जो कॉन्फिडेंस है वो धीरे धीरे आप में आना शुरू हो जाएगा दिनांक 17-18 तारीख के बाद। तो ये जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। करीबन 17 तारीख तक आपका घूमना फिरना, वैसे ट्रैवलिंग थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती है, लेकिन निराश बिल्कुल भी नहीं होना, क्योंकि 18-19 तारीख के बाद का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो ये जो रवि का जो भ्रमण है वो 17-18 तारीख के बाद आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे आपके राशि का स्वामी मंगल। तो मंगल ग्रह के बारे में अगर कहा जाए तो ये जो मंगल ग्रह है ये आपके राशि का स्वामी भी है और यह ग्रह आपके राशि का षष्ठेश भी है, जो कि आपके अष्टम भाव में भ्रमण कर रहा है। वक्री अवस्था में अष्टम भाव में शत्रु राशि में भ्रमण कर रहा है, मिथुन राशि में, और ये वक्री होके आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। तो दिनांक 14 तारीख के बाद ये फिर से वक्री होके वृषभ राशि में भ्रमण करेगा। अब यहाँ पर दो तीन बातें हैं वो जान लेना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सबसे पहले और महत्वपूर्ण बात, स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के बारे में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आपको आ सकते हैं। अगर आप किसी व्याधि से ग्रसित हो तो उसके जो लक्षण है वो आपको दिखाई दे सकते हैं। उसका जो रीज़न होगा वो मानसिक तनाव का ज़्यादा हो सकता है। उसी प्रकार ये जो मंगल जैसे ही आपके सप्तम भाव में वक्री होकर आ जाएगा, तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपके जो रिलेशनशिप है उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम, कॉम्प्लिकेशन, खींचातानी या हो सकती है। आपको उसके ऊपर कंट्रोल करना या फिर उसके संदर्भ में संयम रखना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। अब ये जो प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन है आप में और आपके वैवाहिक जोड़ीदार है दोनों में, वो बहुत हद तक बढ़ सक-, बढ़ सकता है और आपकी जो रिलेशनशिप है उस पर भी इसका गहरा असर हो सकता है। तो खुद पर थोड़ा सा संयम रखना, कंट्रोल रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। ये जो मंगल का भ्रमण है वो रिलेशनशिप के मामले में और आपका जो स्वास्थ्य है दोनों मामले में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक आपको हो सकता है। पूरा जो महीना है वो इसी के बारे में थोड़े आपको, अ, स्ट्रेस ज़्यादा दे सकता है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे बुध ग्रह के बारे में। अब ये जो बुध ग्रह है, ये बुध ग्रह आपके राशि के अशुभ ग्रह है या फिर शत्रु ग्रह भी माना जाता है, जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक 14 तारीख के बाद यह आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। अब देखिए, यहाँ पर भी आपने देखा होगा कि सेहत की जो समस्या है, जो स्ट्रेस की समस्या है, वो करीबन पिछले एक दो महीने में चल रही, तो इस महीने में भी देखी जाएगी। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, मंगल के बारे में मैंने जैसे कहा था, तो स्ट्रेस आपको थोड़ा सा सहन करना होगा या फिर स्ट्रेस ज़्यादा आ सकता है और इसके चलते आपको जो मैंने इसके पहले भी मंगल मंगल भ्रमण के बारे में कहा कि आपको हेल्थ इश्यूज वगैरह आ सकते हैं, तो उसके बारे में अगर आपकी कोई मेडिकल हिस्ट्री है उससे रिलेटेड कुछ अगर आपको कुछ लक्षण वगैरह दिख, दिखाई देते हैं तो तुरंत उस पर काम करना आवश्यक है, क्योंकि जो बुध का भ्रमण है वो भी आपके लिए अशुभ फलदायी साबित हो सकता है। तो ध्यान रखिए, ये बात जान लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। हालांकि इसका एक पॉजिटिव पहलू भी है कि आपको इनकम वगैरह अच्छी मिल सकती है, क्योंकि आपका जो लाभेश है बुध, वो भी आपके लगन में या फिर आपकी राशि में भ्रमण करते तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। दूसरी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण बात, आपके जो मित्र परिवार हैं उनसे आपको कुछ अच्छी मदद वगैरह मिल सकती है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे गुरु ग्रह के बारे में। अब ये जो गुरु ग्रह है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी है, क्योंकि ये आपका द्वितीयेश भी है और आपका पंचमेश भी है। पिछले करीबन तीन साढ़े तीन महीने में आपने देखा होगा कि पैसे के जो मामला थे उसमें बहुत ज़्यादा किल्लत चल रही थी, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आए थे, आ रहे हैं और आपको पैसे खर्च करने के लिए भी बहुत बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। मतलब पैसे नहीं आए तो पैसे खर्च कैसे करें, तो पैसे के मामले में एक प्रॉब्लम है। तो ये जो बात है वो इस महीने में काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल होते हुए नजर आएगी, क्योंकि इस महीने के छब्बीस, इस महीने की करीबन 24 तारीख के बाद का जो समय है उस समय में जो गुरु है वो आपके लिए मार्गस्थ होने जा रहा है। इसके कई ज़्यादा शुभ परिणाम हैं वो आपको मिल सकते हैं। पहले महत्वपूर्ण बात, जो भी आपके पैसे जो कि आना है, जो कि प्रलंबित है, जो नहीं मिल रहे हैं, वो आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट वगैरह हो सकती है।
उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो पिछले तीन चार महीने में आपने देखा होगा कि जो बातें हैं जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से नहीं बन रहे, लेकिन इस महीने के अंत में इसमें काफ़ी अच्छा सुधार देखा जाएगा। जो भी आप अनुमान लगाओगे वो सही साबित होते हुए नजर आएंगे। पैसे के कारण घर पर जो परिस्थितियां हैं जो कि थोड़ा सा एक्सट्रीम लेवल पर पहुंचती थी वो काफ़ी मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं और आप में और आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति है उनमें किन्हीं कारणवश खींचातानी चल रही है तो वो भी काफ़ी मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। अब इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। उसी प्रकार जैसे मैंने कहा कि जो गुरु है वो गुरु करीबन बाईस चौबीस तारीख को मार्गी होने जा रहा है, लेकिन इसके जो परिणाम है वो आपको जल्दी जल्दी में नहीं मिलेंगे, क्योंकि गुरु और शनि ये जो दो ग्रह है वो काफ़ी बड़े ग्रह है और जब भी वह वक्री या वक्री से मार्गी होती है या फिर मा, मार्गी से वक्री होते हैं तब थोड़ा समय ज़रूर लेते हैं। तो इसका जो प्रभाव है वो इस महीने के अंत में या फिर दिसंबर महीने के फर्स्ट वीक में इसके मतलब, मतलब गुरु जो मार्गस्थ हो, हो जाएगा उसके जो प्रभाव है वो आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। खास करके जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए भी ये जो कालावधि है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखा जाएगा। आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा, क्योंकि ये जो गुरु है पंचम दृष्टि से आपके भाग्य भाव को देखेगा, सप्तम दृष्टि से आपके लाभ भाव को देखेगा और नवम दृष्टि से आप ही के राशि को देखेगा। तो जो कॉन्फिडेंस है उसमें काफ़ी ज़्यादा इजाफा देखा जाएगा, बेटर हैपनिंग या फिर पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड आप में देखा जाएगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे शुक्र ग्रह के बारे में। अब ये जो शुक्र ग्रह है ये शुक्र ग्रह आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक बारह तारीख के बाद ये जो शुक्र ग्रह है ये शुक्र ग्रह आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। अब यहाँ पर दो तीन बातें हैं वो जान लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। पहली सबसे महत्वपूर्ण बात, आप में और आपके वैवाहिक जोड़ीदार है उसमें उनमें इन दोनों में किसी, किसी कारणवश जो खींचातानी चल रही थे, जो प्रॉब्लम चल रहे थे वो काफ़ी मायनों में धीरे धीरे नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। लेकिन आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके स्वास्थ्य के बारे में भी आपको थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। जैसे कि ये जो मंगल, जैसे मैंने मंगल के भ्रमण के बारे में कहा कि जो मंगल आपके अष्टम भाव में भ्रमण कर रहा है, वक्री होकर आपके सप्तम भाव में भ्रमण कर, करेगा, तो थोड़ा सा म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग इतनी अच्छी नहीं रहेगी और छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव हो सकती है। तो ये जो शुक्र जैसे कि आपके व्यय भाव से आप ही के राशि में आएगा, लेकिन वो आ, मतलब वृश्चिक राशि में है, तो थोड़ी बहुत परेशानी आप दोनों के रिलेशनशिप में हो सकती है। उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक है और थोड़ा घूमना फिरना आपका हो सकता है, थोड़ी ट्रैवलिंग इस महीने में ज़्यादा आपकी हो सकती है। इसके बारे में इसके पहले भी आपने अनुभव किया होगा कि ट्रैवलिंग आपकी काफ़ी ज़्यादा हो रही, लेकिन बातें नहीं बन रही, तो इस महीने में भी आपको थोड़ा सा संयम रखना होगा। उसी प्रकार जो शनि जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है, जो कि मार्गस्थ हुआ है, अब ये जो शनि है ये शनि आपका तृतीयेश भी है और चतुर्थेश भी है। पिछले महीने में मतलब अक्टूबर में ये जो शनि है वो मार्गस्थ हो चुका है। इसके पहले ये शनि था का करीबन तीन साढ़े तीन महीने के लिए वो वक्री था, तो आपने देखा होगा, अनुभव किया होगा कि जो घर का जो वातावरण है वह नॉर्मल नहीं है। लेकिन जैसे ही ये अभी शनि मार्गस्थ हो जाएगा तो घर का जो वातावरण है वो काफ़ी मायनों में नॉर्मल होता हुआ नजर आएगा। उसी प्रकार सबसे महत्वपूर्ण बात, आपके जो डॉक्यूमेंटेशन के बारे में जो भी काम है वो बनते हुए नजर आएंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात होगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो आपके राशि के लिए जो महत्वपूर्ण बात है कि थोड़ा आपका कॉन्फिडेंस अच्छा अच्छा बन सकता है। पैसे के मामलात में छोटे मोटे प्रॉब्लम के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन है वो नॉर्मल हो जाएंगे, लेकिन रिलेशनशिप में के मामले में खास करके अगर आप विवाहित हो तो ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। हालांकि जो गुरु जो कि पंचमेश है वो वक्री से मार्गी होने जा रहे हैं, इसकी वजह से इस महीने के अंत तक या फिर अगले महीने की शुरुआत से अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में जो हार्मनी है वो बहुत अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो भी जो कालावधि है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो कुल मिलाकर हमने अभी मोटे तौर पर देखा कि ग्रहों के जो परिणाम है, ग्रहों के जो राशांतर है, उसके जो मिलने वाले परिणाम है वो आपके ऊपर किस प्रकार से हावी होने वाले हैं, इसके या फिर आपको किस प्रकार से बातें हैं उससे आप पर चल, आपको चलना होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे ग्रह योग के बारे में। अब ग्रह योग के जो परिणाम होते हैं वो काफ़ी थोड़ा सटीक देखे जा सकते हैं। हालांकि इसके जो परिणाम है दो तीन दिनों के लिए होते हैं वो ले, लेकिन वो होते ज़रूर है। तो वो किस प्रकार के होंगे उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। जैसे कि दिनांक तीस तारीख को शुक्र और केतु की युति होने जा रही है। अब ये जो युति है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि आपके विवाह सुख के लिए शुक्र जो है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जो कि केतु की युति में आपके व्यय भाव में जाने वाला है। तो आप में और आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं आप दोनों में इस प्रकार से बातें कुछ हो सकती है, बहुत ज़्यादा खींचातानी हो सकती है, प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, आपके रिलेशनशिप पर भी इसका गहरा गहरा असर हो सकता है। तो खुद पर संयम रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। किसी कारणवश अगर आपको कोई निर्णय लेना है तो थोड़ा सा रुकिए, थोड़ा सा आप पेशेंस दिखाइए, क्योंकि केतु या फिर राहु ये जो ग्रह होते हैं वो भ्रमित करने वाले होते हैं। जो भी बातें आपके सामने आ रही है वो असल में नहीं होती, इस वजह से किसी भी प्रकार के एक्सट्रीम निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार दिनांक पाँच तारीख को शुक्र और हर्षल का प्रतियोग भी होने जा रहा है। शुक्र जो कि आपके व्यय भाव में है उसके साथ आपके षष्ठ भाव का जो हर्षल है वो प्रतियोग करने जा रहा है। अब यहाँ पर भी मैं वही बात कहना चाहूँगा कि आप में और आपके वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें किसी कारण ऐसी कोई प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, इसकी जो बातें हैं वो बहुत ज़्यादा भड़क सकती है, बहुत इसका विस्फोट हो सकता है, आपके रिलेशनशिप काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पर पहुँच सकते हैं, तो ध्यान रखिए। उसी प्रकार इन मतलब दिनों के दरमियान अगर आपको कोई भी काम जो है जो कि ट्रैवलिंग से रिलेट करने वाला है, ट्रैवलिंग करते समय खुद के सेहत के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार दिनांक छह तारीख को रवि और केतु की युति होने जा रही है आपके व्यय भाव में। तो जो रवि है वो आपका कर्मेश है, तो जो भी आप काम करते हो, मतलब अगर आप नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहां पर के जो लोग होंगे उनसे आपको थोड़ा सा बचना होगा। खास करके गुप्त शत्रु जिसे हम कहते हैं, ऐसे लोग जो कि सामने तो काफ़ी अच्छे बोलते हैं लेकिन पीठ पीछे पीठ पीछे हमारे बुराइयां करते हैं, तो इन लोगों से आपको थोड़ा सा बचना होगा। आप थोड़े से मिसगाइड हो सकते हैं और आगे जाको आगे जाके आपको पता चलेगा कि जो लोग आपके वाह वाह कर रहे थे इनके कारण आपको किस तरह से जो नुकसान है वो भुगतना पड़ा। तो थोड़ा सा इन समय में आपको थोड़ा सा कंट्रोल वे में बिहेव करना ज़्यादा आवश्यक होगा।
उसी प्रकार शुक्र और शनि का शुक्र और शनि का केंद्र योग भी होने जा रहा है। अब ये जो केंद्र योग है वो भी काफी महत्वपूर्ण है। शुक्र जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा, उसके साथ आपके तृतीय भाव का जो शनि है वो केंद्र योग करने जा रहा है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ी जो परिस्थितियां हैं वो थोड़ी अलग से हो सकती है। उसी प्रकार दिनांक सात तारीख को ही बुध और केतु की युति भी होने जा रही है। बुध जो कि आपके व्यय भाव में है उसके साथ केतु की युति होने जा रही है। इन दिनों में आपको अपने भावनाओं के ऊपर कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। देखिए जो भी हम ग्रह योग गिनाते जा रहे हैं वो नेगेटिव है, अशुभ फलदायी है, इसकी वजह से स्ट्रेस लेवल है वो आपका ज़्यादा बढ़ सकता है और आपकी जो राशि है वो कभी अपना जो स्ट्रेस है, अपने मन की बात है वो खुलकर नहीं बोल पाती। स्ट्रेस हो, जो भी बात है वो मन में दबा के रखते हैं, तो कहीं पर जाके हम अगर ज़्यादा स्ट्रेस आ जाए आ जाए तो फूट के हमारा जो स्ट्रेस है वो बाहर पड़ता है, या फिर अंदर ही अंदर दबा के हम खुद को बहुत ज़्यादा चोट पहुँचाते हैं। तो उसी प्रकार का जो अनुभव है वो इन दिनों में आ सकता है। दिनांक सात तारीख को बुध और केतु की युति भी होने जा रही है, तो इससे जो रिलेटेड जो परिणाम है वो इसी प्रकार के होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार दिनांक सात तारीख को, दिनांक नौ तारीख को रवि बुध का हर्षल के साथ केंद्रीय प्रतियोग होने जा रहा है। रवि बुध जो कि आपके व्यय भाव में उसके साथ आपके षष्ठ भाव का जो हर्षल है वो प्रतियोग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर के जो लोग होंगे, वो जो सीनियर रहेंगे, उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर लड़ाइयाँ हो सकती है। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों के लेकर प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, तो थोड़ा सा खुद पर संयम रखें, क्योंकि आपकी जो राशि है उसमें एक बात होती है कि आपको जो भी गुस्सा आता है, आपकी भावनाएं जितने भी तीव्रतम होती है वो आपको देखने से तो पता नहीं चलता, क्योंकि कई दिनों से वो जो भावनाएं होती है वो आप दबा के रहते हो और कभी-कभी इसका जो बांध है वो फूट जाता है, तो फूट फूट कर आपकी जो भावनाएं हैं वो सामने आ जाती है और सामने वाला जो व्यक्ति होता है वो हक्का बक्का रह जाता है। तो इसी प्रकार का जो अनुभव है वो आपको आ सकता है दिनांक नौ तारीख को, लेकिन इसमें भी आपको अगर आप संयम रखते हो तो बातें कंट्रोल से बाहर नहीं जाएगी, क्योंकि अगर आप इस प्रकार की कोई बात करते हैं तो आपके जीवन पर इसका गहरा असर हो सकता है जो कि नेगेटिव हो सकता है। तो ध्यान में रखिए, ये बातें जान लेना थोड़ा आवश्यक है। इस बार यह जो रवि बुध का जो प्रतियोग हर्षल का है, इसमें आपको अपने सेहत के बारे में भी ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक है। अब ये जो ग्रह योग है नौ तारीख को होने जा रहा है। उसी प्रकार दिनांक दस तारीख को बुध शनि का केंद्र योग होने जा रहा है। बुध जो कि आपके व्यय भाव में उसके साथ शनि का केंद्र योग होने जा रहा है, तो स्ट्रेस लेवल थोड़ा बढ़ सकता है। इन दिनों में आप किसी भी प्रकार के इन्वेस्टमेंट के बारे में कोई भी डिसीजन नहीं लेना, किसी को कोई प्रॉमिस कमिटमेंट ये जो बातें हैं वो बिल्कुल भी नहीं करना, क्योंकि आपकी जो बुद्धि है वो स्ट्रेस में आने के कारण कुछ अलग ही प्रकार का विचार करना शुरू कर देगी। तो इन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण दस्तावेज या फिर डॉक्यूमेंटेशन की जो बातें हैं वो बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार दिनांक दस तारीख को ही शुक्र और नेपच्यून का त्रिकोण योग भी होने जा रहा है। अब ये जो शुक्र है, जो कि शुक्र आपके व्यय भाव में है, उसके साथ आपके चतुर्थ भाव का जो नेपच्यून है वो त्रिकोण योग करने जा रहा है। हालांकि ये जो ग्रह योग है वह आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ जो तने हुए रिश्ते हैं वो काफी मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार किन्हीं कारणवश आप दोनों में जो हार्मनी है वो भी काफी अच्छी देखी जाएगी। तो ये जो शुक्र नेपच्यून का जो त्रिकोण है, त्रिकोण योग है, वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे दिनांक 11 तारीख को रवि और शनि का केंद्रीय योग भी होने जा रहा है। रवि जो कि आपके व्यय भाव में है, उसके साथ आपके तृतीय भाव का जो शनि है वो केंद्र योग करने जा रहे हैं। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे में थोड़ा सा आपको संभल कर काम करना होगा। जो आप जहाँ पर काम करते हो वहाँ पर के जो सहयोगी होंगे उनसे थोड़ा सा बचना होगा, क्योंकि ऐसी कोई कॉन्फिडेंशियल स्पॉइल होना या फिर आपकी जो इमेज है उससे उसको लेकर छोटे मोटे प्रॉब्लम आपको आ सकते हैं आपके कार्य क्षेत्र के बारे में। जो व्यक्ति जॉबलेस है उनके लिए ये जो कालावधि है थोड़ा स्ट्रेस में जा सकता है। उसी प्रकार दिनांक 12 तारीख को बुध और नेपच्यून का त्रिकोण योग भी होने जा रहा है। अब ये जो बुध जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है वो नेपच्यून के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है 12 तारीख को। ये जो ग्रह योग है वो आपके लिए महत्वपूर्ण होगा। कुछ अच्छे आपको इंट्यूशंस आ सकते हैं। लाभ के बारे में जो लाभ अब तक आपको नहीं मिल रहे थे उसके संदर्भ में भी कुछ अच्छी बातें हो सकती है। आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको अच्छी मदद मिल सकती है, अच्छी सलाह मिल सकती है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। अनपेक्षित लाभ वगैरह मिलने की संभावना इन दिनों में काफ़ी ज़्यादा बन रही है। तो बुध नेपच्यून का जो त्रिकोण योग है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार दिनांक 15 तारीख को रवि और नेपच्यून का भी त्रिकोण योग होने जा रहा है। रवि जो कि आपके व्यय भाव में है उसके साथ उसी प्रकार बुध और शुक्र का केंद्र त्रिकोण योग भी होने जा रहा है। अब ये जो दिन है मतलब दिनांक 15 तारीख का है, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोनों मामले में। मतलब अभी तक आपने देखा होगा कि आपका जो भी कार्य क्षेत्र है या फिर आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके उनमें वो इन दोनों क्षेत्र में जो बातें हैं वो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पर जा रही है। लेकिन दिनांक 15 तारीख के बाद ये जो बातें हैं इसमें काफ़ी ज़्यादा सुधार देखा जाएगा। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ से इससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें हो सकती हैं। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो ट्यूनिंग है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। तो कुल मिला के ये जो 15 तारीख का जो समय है या फिर दिन है इसमें आपको कुछ अच्छे अनुभव आ सकते हैं। उसी प्रकार दिनांक 16 तारीख को बुध और गुरु का त्रिकोण योग होने जा रहा है। अब यहाँ पर दिनांक 15 तारीख के संदर्भ में जो बुध गुरु का जो त्रिकोण योग है उसके बारे में और एक मैं बात कहना चाहूँगा कि जो भी विवाहोत्सुक युवक युवतियां हैं उनके लिए जो कालावधि है वो बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। विवाह में कुछ अच्छी बातें होना या फिर आपको अच्छे रिश्ते आना, इस प्रकार की जो बातें, या फिर विवाह तय होना, इस प्रकार के जो अनुभव है वो वो आपको मिल सकते हैं। उसी प्रकार दिनांक 16 तारीख को बुध और गुरु का त्रिकोण योग होने जा रहा है। गुरु जो कि आपके पंचम भाव में, उसके साथ आप ही के राशि में जो बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। अगर आप शेयर मार्केट में डील करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। इजी लाभ मिलने की संभावना इन दिनों में बहुत ही अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनसे भी आपको कुछ अच्छी मदद मिल सकती है। लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ इन दिनों में मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार दिनांक इक्कीस तारीख को रवि और गुरु का त्रिकोण योग होने जा रहा है। उसी प्रकार बुध और शुक्र की युति होने जा रही है। यह ग्रह योग है, आपको ध्यान में रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। रवि गुरु का जो त्रिकोण योग 21 तारीख को होगा वो करीबन हर क्षेत्र के जो व्यक्ति होंगे उनके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। आप इसे लकी एस्पेक्ट भी कह सकते हो। किसी भी क्षेत्र में, रिलेशनशिप के मामले में हो, काम के मामले में हो, किसी अन्य क्षेत्र के जो काम आपका नहीं हो रहा है उसके बारे में कुछ अच्छे रिजल्ट्स आपको आ सकते हैं। फेमस होना, अपने काम में, आपके काम के, अपने काम के बारे में वाहवाह मिलना, या फिर जो भी काम है वो समाज के सामने आना, प्रसिद्धि मिलना, फेमस होना, इस प्रकार की जो बातें हैं वो मतलब रवि गुरु का जो त्रिकोण है उसमें होने की संभावना बहुत ज़्यादा बनती है। आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो भी कुछ अच्छे लाभ या फिर कुछ अच्छी खबर आपको जरूर मिल सकते हैं। बुध शुक्र की युति भी आप ही के राशि में इन्हीं दिनों में होने जा रहे हैं दिनांक इक्कीस तारीख को। तो ये जो युति है वो भी आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगी, लेकिन आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ वो जो बातें हैं वो थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो ही सकती है, तो उसके ऊपर आपको थोड़ा सा कंट्रोल करना होगा। उसी प्रकार दिनांक अट्ठाईस तारीख को मंगल जो वक्री है उसके साथ जो शनि आपके चतुर्थ भाव में है उसका त्रिकोण योग होने जा रहा है। मंगल जो कि आपके अष्टम भाव में वक्री है और जो शनि है आपके आपके सप्तम आपके तृतीय भाव में जो शनि है वो त्रिकोण योग करने जा रहा है। इसमें आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ जो प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन है वो काफ़ी मायने में नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं कि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ आपके जो स्नेह संबंध है वो नॉर्मल हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। उसमें थोड़ा बहुत सुधार आप में आप दोनों में देखा जाएगा। उसी प्रकार दिनांक उनतीस तारीख को बुध और वक्री मंगल का त्रिकोण योग होने जा रहा है। अब ये जो ग्रह योग है वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जो बुध जो कि आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है, जो मंगल वक्री आपके सप्तम भाव में भ्रमण कर रहा है, दोनों का प्रतियोग होने जा रहा है दिनांक उनतीस तारीख को। आपको बहुत ही सोच समझ कर बातें करनी होगी। इस यह जो कालावधि इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, कोई बातें, कमिटमेंट, प्रॉमिसेस, कोई भी ऐसी बात जो कि रोजमर्रा की जिंदगी से अलग है नहीं करना, बुरी तरह से फंस सकते हो। आपके आपका जो जीवन है या फिर आपकी जो इमेज है उसको धक्का भी लग सकता है। आपको अपने स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक है। तो इन दिनों में जो आपके रोज़मर्रा का जो काम है वो आप कर सकते हो। आउट ऑफ the way जाकर कोई काम करते हो तो वो पूरा नहीं होने वाला, आपको बहुत ज़्यादा बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। उसी प्रकार इस महीने की जो पूर्णिमा है वो आठ तारीख को है और जो अमावस्या है या फिर ग्रहण है, इस महीने में ग्रहण है जो कि तेईस तारीख को है और ये चंद्र ग्रहण है खग्रास पद्धति का। तो यहाँ पर दो तीन बातें वो ध्यान में लेना आवश्यक है। ग्रहण के बारे में आप, ग्रहण की एक एक बॉटम लाइन होती है कि अगर जो भी आप डिसीजन लेते हो वो गलत होते हुए साबित होते हैं या फिर आप थोड़ा सा मिसगाइड होते हो, तो इस दरमियान आपको क्या करना चाहिए कि जो भी काम है वो नॉर्मल कीजिए, आउट ऑफ the way जाके रिस्क नहीं लेना। अगर आपको कोई रिस्क लेना है, कोई काम करना है जो कि काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो आप थोड़ा सा पोस्टपोन कर, कर सकते हो। हालांकि तेईस तारीख को जो ग्रहण है वो होने जा रहा है। जैसे कि पिछले महीने में हमने सूर्य ग्रहण पच्चीस तारीख को देखा था, तो इस महीने में जो चंद्र ग्रहण है वो होने जा रहा है और ये खग्रास पद्धति का है। तो इसमें करना क्या है कि आपको करीबन 21, 22, 23, 24 और 25 तक भी किसी भी प्रकार के बड़े डिसीजन नहीं लेना, जिसकी वजह से आपके जीवन की पूरी दिशा ही बदल जाए। आपके बारे में यह खास बात कहना चाहूँगा कि आपकी जो राशि है वो जब भी डिसीजन लेती है किसी के साथ डिस्कस नहीं करते, खुद से ही डिसीजन ले लेते हैं और कई बार ये डिसीजन गलत भी होते हैं। तो अगर आप अच्छे सोच विचार करके कोई भी डिसीजन, डिसीजन नहीं लेना नहीं ले तो वो काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि इन दिनों में लिया गया डिसीजन आपका सही साबित होना थोड़ा सा कठिन हो जाता है। इन बातों पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। और ये जो अमावस्या या फिर ग्रहण आप ही के राशि में होने जा रहा है तो थोड़ा इसके बारे में भी आपको सजग रहना ज़्यादा आवश्यक। पूरी तरह से आप मिसगाइड हो सकते हो, पूरी तरह से आप फंस सकते हो। तो दोस्तों ये था वृश्चिक राशि का नवंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।